कक्षा आठवीं गणित, मैं आर एस प्रसाद सर, आज आप लोगों को व्रत एवं उसके अवयव बताने जा रहा हूँ। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक से शुरू करूँगा। व्रत को शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। तो चलते हैं, पहले महत्वपूर्ण तथ्यों को बताते हैं क्या है। सबसे पहला है नंबर एक, व्रत के किसी चाप द्वारा शेष व्रतखंड पर बने सभी कोण समान होते हैं। ये आपका ये चाप दिखाई दे रहा है ए ई, यहाँ से ये कोण बने हुए दिखाई दे रहे हैं आपको। पहला कोण है ये ए बी ई, ये वाला कोण जिसको हम एक्स नाम दे रहे हैं। और ऐसे ही दूसरा कोण बन रहा है ए सी ई, जिसको हम वाई नाम दे रहे हैं, ये वाई है आपका। ऐसे तीसरा कोण बन रहा है ए डी ई, ये वाला कोण, इसका नाम हम जेड दे रहे हैं। ये तीनों कोण आपस में बराबर होते हैं, यानी एक्स बराबर वाई हो जाएगा और बराबर जेड हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, अर्थात किसी चाप द्वारा वृत्त की शेष परिधि पर बने हुए कोण, जो भी बनेंगे कोण, उन सबका मान बराबर होगा। जैसे यहाँ दिया हुआ है, ये एक चाप दे रखा है पी क्यू, पी क्यू चाप से दूसरी तरफ ये बन रहा है जो कोण, एक तो बन रहा है पी आर क्यू, इसका नाम ले लीजिए स्मॉल ए। ऐसे दूसरा कोण बन रहा है पी एस क्यू, इसका नाम ले लीजिए स्मॉल बी। तो ए और बी हमेशा बराबर ही होंगे। क्या वास्तव में होता भी है ऐसा? अभी तक तो नहीं देखा है हमने कि ऐसा होता है, लेकिन आज चलते हैं देखते हैं वास्तव में होता भी है या नहीं है। ये सब तो कई सुनी बातें रहती हैं, लेकिन वास्तव में कभी कोई नाप करके नहीं दिखाता है कि हाँ ऐसा कुछ होता भी है। तो आज हम चलेंगे नाप करके देखेंगे सही माने में होता भी है या नहीं होता है। सबसे पहले हम लेंगे स्केल, ले लेते हैं एक स्केल लेकर के कुछ हम पहले यहाँ नापना चालू करते हैं। तो इस पर कुछ दूरी ले लेते हैं, प्रकार से नाप लेते हैं कि हाँ हम इतनी दूरी से एक वृत्त खींचेंगे। तो ये एक वृत्त दिखा रहा हूँ मैं आपको खींचते हुए। ये लगभग दूरी जो है मैंने चार सेंटीमीटर ले लूँ, चलिए पाँच ले लेते हैं हम, पाँच तो बढ़िया रहेगा, सही रहेगा। पाँच सेंटीमीटर की मैंने प्रकार में दूरी भर दी है, जिसे आपको चित्र थोड़ा सा स्पष्ट दिखाई देगा। चलिए अब स्केल को मैं हटा देता हूँ और यहाँ से वृत्त खींचने का प्रयास करता हूँ। देखते हैं कहाँ वृत्त खींचता है। इस जगह पे मैं वृत्त खींच करके दिखा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर हमने सेंटर ले लिया है और इसको वृत्त को मैं खींचने जा रहा हूँ। चलिए देखते हैं कैसे वृत्त खींच रहा है और हमारी बात का सत्यापन होता है या नहीं होता है, देखते हैं। ये एक वृत्त खींच गया है जो कि आपको दिख रहा होगा पूरा, ये वृत्त आपको दिखाई दे रहा है। अब इसको प्रकार को हटा देते हैं और यहाँ पर दो बिंदु ले लेते हैं। मान लिया ये बिंदु एक हो गया हमारे पास, ए हो गया बिंदु, यहाँ पर एक बिंदु ए ले लिया है यहाँ पर, और एक बिंदु मैंने यहाँ ले लिया है बी। अब यहाँ से मैं इन पर कोण बना करके दिखाऊंगा और इन कोणों को नाप करके दिखाऊंगा क्या ये बराबर होते हैं या नहीं बराबर होते हैं, तब जाके पता चलेगा इसका।
अब क्या करते हैं, इस बिंदु के परिधि पर कहीं पर भी बिंदु ले लीजिए आप लोग। ये परिधि है, परिधि आपको दिख रही है पूरी की पूरी। इस पर कहीं एक बिंदु मैं ले लेता हूँ पी। चलिए कहीं पर भी ले लीजिए, ये बिंदु ले रहा हूँ मैं पी, इस जगह पे ये बिंदु आपने पी ले लिया। और एक बिंदु इधर कहीं ले लेता हूँ क्यू, तो मान लेते हैं ये बिंदु आपका क्यू हो गया। अब यहाँ पर मैं कोण बनाने का प्रयास करूँगा। चलिए कोण बना करके देखते हैं कोण बनता कैसे है। ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की रेखा खींचूंगा मैं। ये देखो एक रेखा खींच गई है और दूसरी रेखा यहीं से ही खींचूंगा फिर मैं, और ये बी को मिला दूंगा। ये कोण बन गया हमारा। थोड़ा सा गलत दिख रहा है मुझे, फिर से कोण को खींच लेते हैं। तो ये पहला कोण बन रहा है ये आपका, और यहाँ बी बिंदु से यहाँ ले लिया मैंने, और ये कोण बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा पी बिंदु के लिए। ऐसे ही यहाँ पर लेके कोण बनाना चाह रहा हूँ मैं, और ये एक कोण आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बनता हुआ, ये ए पर आ गया है। ऐसे ही यहाँ पर बिंदु लेकर के फिर से एक रेखा खींच दे रहा हूँ, ये हो गया। अब इन कोणों को हम नापेंगे, ये जो ऊपर कोण बने हैं इन कोणों को नापने का हम प्रयास करेंगे। चलो देखते हैं नाप करके बच्चों कैसे नापते हैं। अब ये आपका एक स्केल दिखाई दे रहा है, प्रोटेक्टर दिखाई दे रहा है, इसको हम बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा बड़ा कर लिया मैंने, जिससे आसानी से इसको देखा जा सके। और चलिए थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ। अब इसको थोड़ा सा घुमा लेता हूँ। घुमाने के लिए नापना है चूँकि इस कोण को, तो नापने के लिए यहाँ पर लेके चलता हूँ और देखता हूँ नाप करके ये कोण कितने का आता है। तो चलिए नापना तो सबको आता ही होगा कोण को। देखो यहाँ पर कोण आ चुका है। अब ये नापना है हमें कितना कोण आ गया है ये। देखिए ध्यान से बच्चों कितना कोण आ रहा है ये, ये कोण आ रहा है। देखो आप लोग देखो कितना है ये कोण। इधर से नापना शुरू करेंगे, जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, और ये उनचास के पास है, मतलब उनचास डिग्री का कोण हो गया, यानी 49 डिग्री का ये कोण हो गया। तो आप जो है यहाँ पर कोण पी, कोण जो है कौन सा लिखेंगे हम, ए पी बी बराबर कितना हो गया, उनचास डिग्री। अब जरा हम कोण क्यू को भी नाप लेते हैं, देखते हैं क्या वो भी कोण इतना ही होता है। चलिए देखते हैं इसको भी नाप करके ये कोण कितने का होता है। तो ये कोण हम नापने का प्रयास कर रहे हैं। देखो कैसे नापा जाता है, ये तो पता ही है आप लोगों को कैसे नापेगा ये। पहले जीरो वाली लाइन इससे मिला दीजिए और फिर इसको वहीं ले चलते हैं। देखो आ गया होगा आपका।
तो यहाँ पर भी देख लीजिए, बिल्कुल जो है कोण थोड़ा सा छोटा कर देते हैं इसको, तो शायद आसानी से दिखाई देगा। देखो कोण बिल्कुल यहीं पर लिया गया है, तो कोण कौन सा था ये हमारे पास, ये कोण था हमारा ए क्यू बी। तो कोण जो है ए क्यू और बी का मान भी देखो ध्यान से कितना उनचास ही आ रहा है, ये जितना पहले वाले में आया उतना ही आया। इसका मतलब ये हुआ कि एक ही जीवा, एक ही चाप द्वारा वृत्त के दूसरी तरफ जो कोण बनते हैं वो सारे के सारे बराबर होते हैं। चांदा मैंने हटा दिया है, तो ये कोण आपका कितना आया अभी नाप के दिखाया था मैंने 49 डिग्री का, यानी उनचास डिग्री का। और ये वाला कोण भी आपका कितना आया था, उनचास डिग्री का आया। इसका मतलब ये कोण हमेशा बराबर होते हैं। चलते हैं हम दूसरी प्रॉपर्टी की तरफ। ये दूसरा नंबर की प्रॉपर्टी है आपकी, यानी गुण है ये, किसी जीवा के किसी जीवा के दोनों ओर वृत्त खंडों में बनने वाले कोणों का योगफल 180 अंश होता है। अब इसमें ये दोनों ओर देखो बन रहा है, एक्स बन रहा है तो इधर वाई भी बन रहा है। इसका मतलब ये बोल रहा है एक्स और प्लस वाई, इसका मान जो है 180 अंश होगा। ऐसे ही ये आमने सामने बढ़ रहे हैं, ये जेड और यू है, तो इन दोनों का योगफल भी जेड और यू का योगफल भी कितना होगा, 180 अंश होगा। अब ये क्या आमने सामने के कोणों का योगफल अगर वृत्त में है होता भी है 180 या नहीं, या ऐसे ही बोला जाता है। चलते हैं आज हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि हाँ ये वास्तव में होता कैसे है। इसी को मैथमेटिकल लैब बोलते हैं कि लैब में हम ऐसे काम किया करते हैं। चलिए देखते हैं हम लोग। चलिए हम अपने स्क्रीन पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, पहले तो ये स्केल लेते हैं और स्केल में भरते हैं प्रकार में अपने दूरी कुछ भर लेते हैं। इस दूरी को भरने के बाद फिर हम बात करेंगे कि हाँ ये वास्तव में हो क्या रहा है। ये हमने सबसे पहले दूरी कितनी भरी थी, ध्यान होगा, वैसे तो मैंने दूरी पाँच भरी थी। अब दूरी थोड़ी बहुत कम करना चाहो तो कम कर लीजिए। कम करने के लिए मैंने ये दूरी रख ली है साढ़े चार, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की दूरी मैंने रख ली है। अब मैं स्केल को हटा दे रहा हूँ और इस प्रकार की सहायता से इसे बीचों बीच रख करके मैं बनाने का प्रयास करूँगा। दूरी और बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो आप लोग, लेकिन फ़िलहाल मैं इतनी दूरी रख करके ये चाप लगा रहा हूँ। देखो ये व्रत बना रहा हूँ, ऐसे ही व्रत आप लोग भी बना लेंगे आराम से। देखो व्रत बन गया। ये व्रत बनने के बाद जो है इसको हटा देता हूँ मैं, और हटाने के बाद जो है अब इसके अंदर एक चतुर्भुज बनाऊंगा। चतुर्भुज बनाने के लिए आप लोग ध्यान से देखेंगे, मैं ये चतुर्भुज बनाने का प्रयास करूंगा। ये एक लाइन खींच दी है मैंने। अब इसके बाद यहीं से दूसरी लाइन चालू करनी है मुझे, ये हो गई है। और यहीं से आपकी तीसरी लाइन भी चालू कर रहा हूँ मैं। ये नहीं पता हमें कहाँ कहाँ जा रहा है, तो हमने एक ऐसे यहाँ ले लिया और यहाँ से फिर चालू करके मैं जो है इसको यहाँ पे बनाने जा रहा हूँ। अब इसके नाम दे दीजिए। नाम में क्या देना है, मान लिया ये ए है बिंदु आपका, ये बिंदु बी है, और ये बिंदु सी है और ये बिंदु डी है। तो क्या हो गया, ये वृत्त के अंदर बन गए। अब आमने सामने कोणों को हम नापेंगे और उनको जोड़ने का प्रयास करेंगे। तो चलते हैं अपने चांदे की तरफ। ये हमारा चांदा निकल आया है। चांदा आप सभी को दिखाई दे रहा होगा। पहले हम कोण ए को नापेंगे। तो नापने के लिए पहले पता है इसको सीधा करना पड़ता है। ये सीधा हो गया है, आपको अच्छी तरह से दिख रहा होगा। अब इस सीधे को जरा उठा करके वहीं लाते हैं कोण के पास में, और ये कोण के पास में आ चुका है। देखो बच्चों, ये कोण के पास आ चुका है बिल्कुल। अब हम कोण को आसानी से नाप सकते हैं। देखो कितने अंश का कोण दिखाई दे रहा है आप लोगों को। तो यहाँ देखो नब्बे है, इक्यानवे, बानवे और ये तिरानवे, तिरानवे डिग्री का कोण है यहाँ पे। देखिए ढंग से, बिल्कुल ध्यान से, ये जीरो की लाइन हो गई और ये जो लाइन जा रही है देखो नब्बे से काउंट चालू कर रहा है और यहाँ पर इक्यानवे, बानवे और ये तिरानवे पे लाइन है। तो मैं यहाँ पर चांदे को हटा करके इसकी जगह 93 एंगल लिखने जा रहा हूँ। चलो लिखते हैं तिरानवे लिख करके देखते हैं। ये कोण डी का मान जो है यहाँ लिख लेते हैं, ज़्यादा बढ़िया है। कोण डी का मान जो है कितना आ गया, तिरानवे डिग्री आ गया। चलिए अब कोण बी का नाम मानना चाहते, चांदे से नापना चाह रहे हैं। अब ये बी को नापना चाह रहे हैं। चलो बी को भी नाप के देखते हैं जरा कितना आता है। ये बी पे हमने लाइन रख दी है। अब देखो जरा ये कोण कितना आ रहा है। ये इधर से कोण नपेगा पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, और सौ के बाद देखिए कितना आ रहा है, ये अस्सी आ रहा है। हाँ देखिए इसके बाद क्या आ रहा है, ये सौ हो चुका है और इसके बाद जो है कितना बढ़ रहा है, ये सात तक आ रहा है आपका। जहाँ ध्यान से देखिए ये एक सौ कितना हो रहा है भाई, जरा देखो ध्यान से, कोण को नापने का प्रयास करिए, इधर से नपेगा कोण ये। तो यहाँ से ध्यान से देखो ये एक सौ दस हो चुका है, यहाँ से कितना है ये, ये कोण आपको बी देखो देखिए कितना दिखाई दे रहा है। ये आपका जीरो से स्टार्ट होता है, ये सत्तर हो गया, ये पचहत्तर हो गया और यहाँ सेवेंटी एट आ रहा है। तो कोण बी का मान सेवेंटी एट है। तो चलिए हम लिख लेते हैं कोण बी का मान जो कितना आया, ये सेवेंटी एट डिग्री आ गया। जरा नाप के देख लिया हमने, ये सेवेंटी एट आ चुका है। अब हम जरा नापते हैं आगे कोण, कोण जो है अब आपका ये नाप लेते हैं, कोण सी नापते हैं जरा। कोण सी को नाप के देखिए जरा कितना आ रहा है। कोण सी ये नापने जा रहे हैं हम लोग यहाँ पर। तो कोण सी नापने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, इधर की तरफ चांदे को घुमाना पड़ेगा। चलो घुमा लेते हैं चांदे को ऐसे। ये चांदा हमारा घूम गया है देखो सी की तरफ, और ये आराम से कोण को हम नाप लेंगे। तो कोण जरा नाप करके देखिए कितना आ रहा है, इसको नापना पड़ेगा। कोण सी का नाम जो है आ रहा है आपका कोण सी कितना आ रहा है, नापिए जरा कितना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ बच्चों यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है ये, और यहाँ तक जाते हुए अस्सी पहुँच गया है। ये इक्यासी, पचासी हो गया, छियासी हो गया, ये सतासी है नंबर, यानी कोण सी का मान सतासी अंश है। तो कोण सी भी लिख लेते हैं, कोण सी का मान कितना हो गया, सतासी अंश हो गया। तो कोण सी जो है ले लेते हैं यहाँ पे, कोण सी बराबर है सतासी अंश, एटी सेवन। अब जो है फिर से कोण ए की तरफ बढ़ते हैं। अब हम जरा कोण ए को नापने का प्रयास करेंगे। कोण ए, चलिए कोण ए को नाप के देखते हैं। ये है कोण ए, ये जीरो पे आ चुका है। ए का मान देखिए कितना है, ये ये 93 आ रहा है कोण ए का मान। तो कोण ए का मान 93 लिख लेते हैं। तो चलो हटाते हैं इसको ज़रा, हम इसको हटा करके 93 लिखने जा रहा हूँ। कोण ए का मान जो है कितना आ गया, 93 डिग्री आ गया। अब कोण डी का मान निकाल लेते हैं। सी का हो गया है, बी का हो चुका है, डी का और नाम फिर से निकाल लेते हैं, एक बार देख लेते हैं डी का मान कितना आ रहा है। तो डी को देखो नापते हैं यहाँ से, तो डी के लिए ये कोण ऐसे घुमा देते हैं इसको, चांदे को, और यहाँ नापने का प्रयास करते हैं। देखो बच्चों यहाँ पे ये जीरो डिग्री आपको दिखाई दे रहा है, बिल्कुल जीरो पे आ गया है। और यहाँ कोण देखिए कितना आ रहा है आपका, ये इधर से कोण नापना है, ये आपका 80 हो गया है और 82 आ रहा है कोण। तो इस कोण का मान भी लिख लेते हैं, कोण कितना हो गया, कोण डी का मान जो है कितना आ गया, कोण डी ये आ गया 82 डिग्री। अब जरा इनको हटा देते हैं और हटाने के बाद जो है इन दोनों को जोड़ने का प्रयास करते हैं। देखो इन दोनों को जोड़ देते हैं, आठ और दो दस हो गया, और सात और एक आठ और आठ सोलह, नहीं यहाँ तो कुछ गड़बड़ हो रहा है, यहाँ इन दोनों को जोड़ करके देखते हैं जरा, सात और तीन दस हो गया और ये हो गया नौ और नौ अट्ठारह। देखो ये एक सौ अस्सी पूरा आ रहा है, इसमें बी और डी में कुछ सस्पेंस आ गया दिखाई दे रहा हमें। बी और डी में कितना आना चाहिए, ये 180 ही आता है, तो नाप करके देखते हैं, आठ और दो दस हो गया और आठ आठ सोलह, ये 160 आ रहा है। फिर से दोबारा नापने का प्रयास करते हैं, डी का मान कितना आया था, डी का मान 93 आया था मेरे ख्याल से, ये 92 के आसपास। देखते हैं इसको दोबारा नाप के देखते हैं जरा डी को। चलिए डी को फिर से नाप के देखते हैं, दोनों कोणों को नाप लेते हैं बी और डी को। डी का मान देखिए यहाँ से कितना आ रहा है, ये डी कोण है, डी कोण का मान कितना आ रहा है देखो ध्यान से, यहाँ से ये कोण इस पे चलना चालू होता है, ये इधर से जाएगा तो 90 हो गया और ये 100 हो गया, तो 102 आ रहा है, ये गलत लिखा गया यहाँ पर, तो 102 आएगा तो 102 लिखना पड़ेगा यहाँ पे। चलो लिखते हैं 102, इसको इसको मैं हटा दे रहा हूँ और इसको काट करके जरा 102 बना दे रहा हूँ। चलिए देखते हैं क्या है ये, 102 कर दीजिए इसको, ये 102 हो गया। अब इसको जोड़ के देखिए, आठ और दो दस हो गया और सात और एक आठ और ये अस्सी हो जाएगा। तो बच्चों ये 180 ही आ रहा है। तो आप जब भी ये कोण इसको हटा दीजिए, ये डी का मान यहाँ गलत लिखा गया है, ये 102 डिग्री, देखो बी का मान 78 आया था और डी का मान 102 डिग्री आया, दोनों को जोड़ने पर 180 आया। और यहाँ पर कोण सी यानी ये वाला कोण सी ये कितना आया था, 87 डिग्री आ गया था। और ये वाला कोण ए है यानी ये वाला कोण था, ये 93 था। इन दोनों को जोड़ करके यहाँ देखो सात और तीन दस हो गया और एक हासिल नौ हो गया, नौ और नौ अट्ठारह, एक सौ अस्सी अंश ही आया। और यहाँ पर भी कोण बी का मान कितना था, ये 78 डिग्री यानी अठहत्तर था और ये एक सौ नहीं, कोण बी का मान अठहत्तर था, ये वाला कोण जो है आपका अठहत्तर था और ये वाला कोण कितना था, ये आपका कोण 102 अंश का आया था। दोनों को जोड़ने पर 180 अंश है। इसका मतलब ये है कि कोई भी वृत्त के अंदर अगर चतुर्भुज बनता है तो उसके आमने सामने कोणों का योगफल 180 अंश होता है। तो हमेशा याद रहना चाहिए कोण ए प्लस कोण सी, ये आमने सामने है कोण, तो इनका योगफल कितना होगा, 180 अंश होगा। ऐसी कोण बी और कोण डी है तो कोण बी प्लस कोण डी का मान कितना हो जाएगा, ये भी आपका 180 अंश होगा। तो ये आप लोगों को अच्छी तरह से याद, ये हम अब हम चलते हैं वृत्त के तीसरे गुण की ओर। यह है वृत्त के किसी चाप द्वारा शेष वृत्तखंड पर अंतरित कोण चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण का आधा होता है। मतलब ये जो कोण दिखाई दे रहा है बी ओ सी और एक कोण परिधि भी बना हुआ दिखाई दे रहा है ये वाला कोण। अगर हम इसे कहें अगर ये x है और ये अगर y है तो जो x का मान होता है वो एक बटे दो y के बराबर होता है। यानी क्या हो जाएगा, ये कोण लिखे हम बी ए सी का मान जो होगा वो एक बटा दो कोण बी ओ सी के बराबर होगा। अब ये होता भी है या नहीं होता है इसको देखना तो पड़ेगा ही हम लोगों को, बिना देखे तो नहीं पता चलता है। ये बता दिया गया और सबने मान लिया हाँ होता है। चलिए आज हम देखने का प्रयास करेंगे कि वास्तव में ये कोण उसका आधा होता भी है या नहीं होता है। चलते हैं। सबसे पहले वही एक स्केल लेना है और स्केल पे जो है आपको ये दूरी नापनी है। तो दूरी के लिए मैं नाप करके ले ले रहा हूँ। आपकी जो है दूरी मैंने पाँच सेंटीमीटर ले लेनी है आपकी, बहुत पाँच ले ली है मैंने यहाँ पे दूरी और इसको लॉक कर दिया है। स्केल को मैं हटा दूंगा और इसको प्रकार को बीचों बीच रखने का प्रयास करूंगा और एक वृत्त खींचूंगा। वृत्त खींच करके इसमें हम नापने का प्रयास करेंगे। चलिए देखते हैं। ये आपका एक वृत्त खींचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये वृत्त मैंने पूरा खींच दिया है। देखो बच्चों, पूरा वृत्त खींचा गया है, वृत्त का केंद्र हो गया है। अब मैं इन पे बनाना चाहूँगा। अब प्रकार को हटा देना। हटाने के बाद क्या करना है, आपको दो बिंदु लेने हैं जहाँ से कोण बनाना है। तो मैंने एक ये बिंदु यहाँ ले लिया है और एक बिंदु यहाँ पर ले लिया है। मान लिया ये बिंदु हमारा क्या है, ए है और ये बिंदु बी है और यहाँ ऊपर कहीं पर भी ले सकते हैं, ये आपकी मर्जी है, ये बिंदु पी हो गया। आप अपने घर पर भी करके देख सकते हो, बिल्कुल सही दिखाई देगा। और ये जो केंद्र है, इस केंद्र को हम ओ से दिखाते हैं, हमेशा ध्यान रखना। अब इन पे हम बनाएंगे, कोण बनाने का प्रयास करेंगे। तो बिंदु P से जो है मैं मिलाने का कोशिश करूंगा यहाँ बिंदु A तक। देखो बिंदु A तक मिल गया है और फिर इसी बिंदु P से लेकर के और यहाँ बनाने का कोशिश करूंगा, B तक हमारा ये मिल चुका है। अब एक कोण हमें बनाना है बिंदु O से, यह O बिंदु है और यहाँ A तक मिला दीजिए इसको, और फिर इसी O से लेना है और ये कहाँ तक, बिंदु B तक ले जाना है और ये मिल गया। अब ये कोण हमारे परिधि पे भी बन गए हैं और केंद्र पे भी बन गए हैं। बस केवल दूर से अगर बची है बात तो इनको नापने की बची हुई, तो नाप करके भी देख लेते हैं क्या जाता है नापने में। चलिए देखते हैं नाप करके इन कोणों को कि ये कोण वास्तव में कितने अंश के आए हैं। तो चलो देखते हैं इन कोणों को नाप करके। तो ये कोण जो है मैं यहाँ से नापने का प्रयास करूँगा। यहाँ से देखिए ये कोण घूम गया आपका और ये कोण यहाँ से नाप करके मैं दिखा रहा हूँ कितने अंश का कोण है। चलिए नाप करके आप लोग भी देख सकते हो कितने अंश का कोण है। अगर ये ज़्यादा छोटा बड़ा दिख रहा है आपको तो थोड़ा सा इसको छोटा कर सकते हैं आप। मेरे पास तो चांदा छोटा बड़ा हो जाएगा, लेकिन आप लोग अपने हिसाब से देखिएगा। ये लो, मैंने इतना छोटा कर दिया इसको। अब इसमें ध्यान से देखिएगा कोण कितने अंश का बन रहा है। ये चांदा छोटा ज़्यादा हो गया, नहीं दिखाई दे रहा मेरे को, ये हो गया। तो ये केंद्र से यहाँ पर आ रहा है, ये कोण इधर वाला नापना है हमें। तो ध्यान से देखिए कितना आएगा कोण, ये ये यहाँ पर आ रहा है, ये सत्तर हो चुका है, नहीं सत्तर नहीं, यहाँ तक तो ये सौ हो चुका है। देखो इधर से नापना बच्चों, तो जीरो यहाँ से शुरू करना, जीरो दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ, एक सौ दस, एक सौ दस के बाद देखिए कितना आ रहा है ये, ये जो आ रहा है आपका एक सौ दस, पाँच पूरा दिखाई दे रहा है, यानी एक सौ पंद्रह के पूरे हैं कोण इसके। तो मैं एक सौ पंद्रह लिख देता हूँ। चलिए एक सौ पंद्रह अंश आ रहा है ये, जबकि एक सौ पंद्रह या थोड़ा बहुत इधर होना चाहिए था, लेकिन ये एक सौ पंद्रह पे ही जा करके बैठा है। थोड़े बहुत घुमाने की गुंजाइश अगर होगी तो यहाँ देख लेता हूँ मैं घुमा करके इसको। ये देखिए एक सौ सोलह के आसपास आ रहा है, ये रखिए थोड़ी सी आगे बढ़ेगी तो ये सोलह पे जा करके मिलेगी। तो मैं इसको कितना लिखूँ, एक सौ, ध्यान से देखना बच्चों, ये सोलह ही दिख रहा है, ये पंद्रह वाली लाइन है, ये एक सौ दस वाली है, पाँच ये गए पंद्रह हो गया और ये एक और बढ़ गया है तो एक सौ सोलह हो गया। अब इसको मैं जरा हटा रहा हूँ और यहाँ पर कोण का मान जो है लिखना चाह रहा हूँ एक सौ सोलह, यानी कोण कौन सा है, कोण आपका आ गया ए ओ बी का मान कितना आ गया, एक सौ सोलह अंश आ गया। अब हम कोण ए पी बी का नाप लेना चाहेंगे, कोण ए पी बी को नापना चाहेंगे, कितना कोण आता है देखते हैं। चांदा निकालते हैं और चांदे को ले चलते हैं बिंदु ए के पास, पी के पास, और यहाँ से घुमाते हैं और घुमाने के बाद देखते हैं कहाँ पर बैठता है इसका ये मान। ये आपका यहाँ आ चुका है। अब जरा इसको नापने का प्रयास करेंगे, देखिए कितना आ रहा है ये, ये आपका आ रहा है देखो बिल्कुल ये अट्ठावन डिग्री आ रहा है आपका। देखो ये पचास हो गया, पाँच पचपन और तीन और ये हो गया तो अट्ठावन डिग्री का यहाँ देखो ये तीन और बढ़ गया, एक दो तीन, तो ये पचपन यहाँ तक हो गया तो छप्पन सत्तावन अट्ठावन, तो ये कितना हो गया, अट्ठावन डिग्री का हो गया। अब ये मैंने अट्ठावन डिग्री यहाँ पर लिख दिया है। चलो अब इसको मैं हटा देता हूँ, चांदे को, चांदे को हटा दिया है। अब यहाँ ध्यान से देखो तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक बटा दो कोण जो है किसका निकालूंगा, एक बटा दो कोण कौन सा है जो केंद्र पे बन रहा है, ये वाला कोण। ये कोण कितना आया है, एक सौ सोलह अंश का आया है। और ये ऊपर वाला कोण कितने का आया है, ये आया है अट्ठावन अंश का। देखो ध्यान से अट्ठावन अंश का आया है। तो एक बटे दो कोण कौन सा निकालना चाह रहा हूं मैं, ए ओ बी का मान। तो एक बटा दो और इसका मान कितना है, एक सौ सोलह। तो एक सौ सोलह को अगर काटेंगे तो दो पंजे दस हो जाएगा और दो अट्ठे सोलह हो जाएगा। तो कितना मान आ गया, अट्ठावन डिग्री। और ये अट्ठावन डिग्री मान किसका है, देखो कोण ए पी बी का है। तो ये कोण ए पी बी यहाँ पे लिख सकते हो आप, कोण ए पी बी। इसका मतलब ये हुआ कोण ए पी बी का मान जो है वो एक बटा दो कोण ए ओ बी के बराबर है। इसका मतलब आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि ये कोण क्यों एक बटा दो ए ओ बी के बराबर हो रहा है। इस तरह से मान आप आराम से निकाल सकते हैं। तो ये ए ओ बी का ये ओ है बच्चों, यहाँ पे ओ लिखेंगे आप लोग। तो ये हर एक पूरे वृत्त में कहीं पर भी कभी भी बनाएंगे तो केंद्र पे जो कोण बनता है उसका आधा जो है परिधि पर बना हुआ होता है, या उसका उल्टा भी बोल सकते हैं, जो परिधि पे कोण बनता है उससे दुगना उसके केंद्र पर कोण बनता है। तो इस प्रकार से हम ये चौथे नंबर की प्रॉपर्टी है। चौथे नंबर में देखो क्या बोला गया है, एक ही वृत्त में समान लंबाई के चाप केंद्र पर समान कोण बनाते हैं। ये चाप की लंबाई बी सी है और ये वाली भी बी सी डैश दिखाई दे रही है। इनकी जो लंबाइयां हैं, ये वाली लंबाई ये जो दिखाई दे रही है आपको, ये जो लंबाई यहाँ पे दिखाई दे रही है, और यहाँ पर भी ऐसी लंबाई जो दिखाई दे रही है ये वाली, ये दोनों की लंबाई समान है। तो यहाँ पर ये जो कोण बनाते हैं ये कोण भी समान होता है। तो बराबर चाप की जो लंबाइयाँ होती हैं वो हमेशा केंद्र पर समान कोण बनाती हैं। अब ये वास्तव में होता है या नहीं होता है तो देखना पड़ेगा। इसका मतलब ये क्या कह रहा है चित्र के अनुसार, ये एक ही वृत्त के अंदर है, ध्यान रखना है आपको। कोण कौन सा हो गया, सी ओ बी बराबर कोण C dash O B dash. अब देखते हैं क्या ये वृत्त के अंदर बराबर होते भी हैं या नहीं होते हैं। यहाँ पर फिर से हम क्या करेंगे, एक स्केल लेंगे और स्केल से जो है फिर वही प्रकार लेंगे और प्रकार में जो हम आपकी ये दूरी भर लेते हैं और ये जो है दूरी भर ली हमने, कितना भर लें आपकी, ये है। दूरी अब की हम भरना चाह रहे हैं, साढ़े चार ले लिया जाए या पाँच ही लेना है, आपकी मर्ज़ी है वैसे तो पाँच ही ठीक रहती है वैसे तो दूरी। चलो ठीक है, पाँच से ही बनाते हैं हम लोग, पाँच से ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा। चाहे इसको और ज़्यादा बढ़ाना चाहो और बढ़ा सकते हो लो, साढ़े पाँच कर देता हूँ मैं, क्योंकि दूरी वही क्यों रखें हम, थोड़ा बढ़ सकती है तो बढ़ा देते हैं। ये लॉक कर दिया है मैंने। अब स्केल मैं हटा दे रहा हूँ और यहाँ क्या करूँगा, एक वृत्त से खींचने का प्रयास करूँगा। चलिए देखते हैं गोला खींच करके क्या होता है। ये गोला खींच रहा है देखो आपके सामने, और आप लोग भी गोला अपनी कॉपी में ऐसे ही बनाएंगे। अब क्या करना है, प्रकार को जो है उठाना है और अपनी दूरी कुछ कम कर दीजिए चाहे ज़्यादा कर दीजिए, क्योंकि मुझे समान लंबाई का यहाँ पर एक चाप लेना है, क्योंकि दोनों तरफ चाप लूँगा तभी जा कर के वो कोण बराबर आएंगे। चलिए देखते हैं क्या हो गया, कैसे है। पहले इसको मैं हटा दे रहा हूँ और हटाने के बाद ये एक स्केल निकाल ले रहा हूँ और स्केल से जो है दूरी निकालनी है मुझे, यहाँ पर लिखनी है कि कितनी लंबाई की जीवा लेनी है। यहाँ पे देखते हैं हम दूरी, सॉरी, चलिए यहाँ पर हम दूरी ले रहे हैं, तो दूरी कितनी लेनी है आपको, चलिए यहाँ दिखाता हूँ मैं। ये छः सेंटीमीटर की दूरी लेके दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे, ये देखो ध्यान से, या साढ़े पाँच ले लीजिए आप, साढ़े पाँच की जो दूरी है वो ले लेते हैं यहाँ पे। साढ़े पाँच सेंटीमीटर की दूरी ले रहा हूँ मैं, और इसमें ये स्केल से ही लेते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, स्केल से नहीं ले रहा मैं, अपने से ही ले ले रहा हूँ राउंडल से। ये इसमें साढ़े पाँच की ही दूरी भरी हुई है। अब इसकी नोक को मैं यहाँ लेकर के आ रहा हूँ और इस नोक से जो है इसको हटाने का प्रयास करूँगा और यहाँ पर लेकर के आके चाप लगाऊंगा। इससे दूरी हमारी समान रहेगी, ये नहीं बदलेगी। तो देखो यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर एक चाप लगा दे रहा हूँ जिससे आपको पता रहेगा कि हाँ यहाँ पर ये हो गया है। और एक और इस तरफ ले रहा हूँ मैं इस जगह पे, यहाँ पर भी मैं वही दूरी ले रहा हूँ देखो, और यहाँ से चाप लगाने का प्रयास करूँगा। देखो ध्यान से, ये जो चाप लगा के दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, ये हो गया आपका। अब इसको हटा दीजिए, ये दूरी दोनों समान हो गई हैं। अब इस पर मैं एक लाइन खींच दे रहा हूँ, तो रेखा खींचने पर आपको पता लग जाएगा कि हाँ ये दूरी वास्तव में समान है या नहीं है। ये रेखा देखो इस बिंदु से इस बिंदु तक आ गई, और यहाँ पर भी ये रेखा मैंने खींच दी। अब ये समान लंबाई की रेखा हो गई है। अब ये केंद्र पे देखना है समान कोण बनाती हैं या नहीं बनाती हैं, तो मैं इनके द्वारा एक केंद्र पर ये कोण बना के दिखा रहा हूँ आपको, और यहाँ पर भी कोण बना के दिखा रहा हूँ। ऐसे ही इधर भी कर लेता हूँ मैं, तो ये भी एक कोण बना दे रहा हूँ और इधर से भी एक मैं लगा करके एक कोण बना के दिखा दे रहा हूँ। ये भी कोण एक बन गया है। अब इनके नाम दे देते हैं। नाम में मैंने क्या, केंद्र का नाम तो हमेशा ओ ही दिया जाता है सेंटर को, और यहाँ मैंने नाम दे दिया ए, और ये नाम दे दिया बी, और इधर से नाम दे दिया पी, और इधर से नाम दे दिया क्यू। क्या देखना है हमें? कोण देखना है। कौन सा कोण देखना है? ए ओ बी का मान देखना है। और इधर से कोण कौन सा देखना है? इधर से पी ओ क्यू का मान देखना है, कितना कितना मान आता है। चलिए चांदा निकालते हैं, चांदे से नापने का प्रयास करते हैं कोण को। तो पहले मैं इस वाले कोण को नाप लें। चलिए कोण नापने का तो आप लोगों को तरीका पता है, यहाँ पे रख दिया मैंने और इससे कोण आराम से नापा जा सकता है। तो देखिए कोण केंद्र पे बन रहा है, कितने अंश का कोण बन रहा है, हम यहाँ से आसानी से नाप सकते हैं इधर को। तो देखो ये आ रहा है जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ। ये देखो साठ अंश का ये कोण बन रहा है, पूरे साठ अंश का, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो हम क्या करेंगे, कौन सा कोण बना है, पी ओ क्यू, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, साठ अंश लिख दे रहे हैं। तो आप भी बना के देखना, बिल्कुल साठ अंश का ही कोण आएगा। अब ये वाला नापना है तो इस वाले को भी नाप के देखते हैं जरा क्या आएगा। ये देखो यहीं पे हमने घुमा दिया इसको यहीं पे, और आराम से देखो ये भी साठ अंश आ रहा है आपका। देखो बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा होगा आपको साठ अंश का, बिल्कुल साठ अंश ही आ रहा है यहाँ पर भी। तो यहाँ पर भी आप साठ ही अंश लिख दीजिए। इसका मतलब ये हुआ कि मैंने बराबर लंबाई की जो ये बराबर दूरी वाली ली थी मैंने, ये चाप जो है ये चाप आपका बराबर था, ये वाला भी चाप बराबर था, तो दोनों पर कोण आप लोगों ने देखा साठ है। क्यों है साठ? क्योंकि ए बी और पी क्यू दोनों बराबर है। यहाँ पर पी क्यू और ए बी ये दोनों बराबर है, इसलिए कोण का मान भी साठ अंश का आया। यानी ये वाला कोण कितने का आ गया, साठ अंश का आ गया, और इधर वाला कोण भी साठ अंश का आ गया। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा बच्चों। तो इस तरह से आप लोग अपने प्रैक्टिकली करके घर में भी अगर देखें तो ये आराम से हो सकते हैं और फिर हमेशा के लिए ये याद रहते हैं। चलिए बच्चों, अगली प्रॉपर्टी आ रही है, यानी अगला गुण जो हमारा आ रहा है, किसी वृत्त के केंद्र से, किसी वृत्त के केंद्र से वृत्त के जीवा पे डाला गया, उस जीवा, ये डाला गया लंब है, ध्यान रखना। ये कहा गया है किसी वृत्त के केंद्र से वृत्त की जीवा पे डाला गया, यहाँ पे ध्यान रखना ये लंब है, यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है तो इसको लंब लिख लेंगे आप। लंब उस जीवा को समद्विभाजित करता है, यानी ये ओ से इस पे लंब डाल दिया है, जो 90 डिग्री का कोण यहाँ दिखाई दे रहा है, इसको लंब बोलते हैं 90 डिग्री को। ये क्या करता है, इसको दो बराबर भागों में बांटता है। मतलब ये है कि ए एम बराबर जो है वो बी एम के होगा। कब होगा? जब ये ओ एम रेखा जो है वो लंब का ये चिन्ह होता है बच्चों, और ए बी हो, यानी ये ए बी पर लंब है, तब जाकर के ये कोण जो है क्या करेगा, इसको दो बराबर भागों में बांटेगा। यानी ये अगर x दूरी है और ये वाली y दूरी है तो x का मान हमेशा y के बराबर होगा। क्या वास्तव में ऐसा होता भी है? चलो देखते हैं आज।
चलिए अब क्या करते हैं, सबसे पहले हम स्केल निकालते हैं और स्केल से हम दूरी लेते हैं अपने प्रकार में। और प्रकार में दूरी जानते हैं क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमें बनाना है वृत्त। तो वृत्त बनाने के लिए सबसे पहले बढ़िया है स्केल लेना है और स्केल लेकर के हमें पहले इस पर दूरी सेट करनी पड़ती है। तो ये प्रकार हो गया है और इस पर हम दूरी लेना चाह रहे हैं। चलिए देखते हैं कैसे हो गया। ये दूरी ले रहे हैं। अब आपकी मर्जी है, जितना आप प्रकार में लिखना चाहें दूरी उतनी ले सकते हैं। मैं तो दूरी थोड़ी सी कर देता हूँ इसको, कितनी दूरी ले लिया जाए, चलो पाँच सेंटीमीटर ही ले लेते हैं भाई, क्या करा जाए। ये पाँच सेंटीमीटर की दूरी मैंने ले ली है। अब इससे मैं गोला बनाऊंगा और गोला बनाने के बाद दिखाता हूँ क्या होता है। तो पहले स्केल को हटा देता हूँ और इसमें लॉक कर देता हूँ। दूरी मैंने लेकर के लॉक कर दी है। आप लोग अपने इसके प्रकार को सही से रखेंगे, उसके हिलने डुलने नहीं देंगे। और मैं ये देखो गोला खींचने जा रहा हूँ और इस पर एक जीवा बनाऊंगा और देखो आपके सामने ये वृत्त खींच गया है। आसानी से वृत्त खींच लेंगे, बिल्कुल मेरे जैसे ही खींचेंगे आप लोग। फिर प्रकार को हटा देंगे। अब क्या करना है, स्केल लेना है और स्केल से जो है यहाँ पर एक जीवा बनानी है। देखिए जीवा जो है मैं इसमें बना रहा हूँ। जीवा तो लगभग आठ की ही बनाऊंगा मैं, क्योंकि इसका आधा नापने में आसानी रहेगी थोड़ी। देखो ये आठ सेंटीमीटर की जीवा मैंने नाप ली है। अब इस पर ये लाइन खींच के दिखा रहा हूँ मैं आपको। तो ये आठ सेंटीमीटर की जीवा देखो दिख गई आपको, बन गई है जीवा। चलिए ठीक है, इसके बाद अब क्या हो रहा है, इसको मैं स्केल को हटा दे रहा हूँ और स्केल से हटाने के बाद इस पर लंब डालूंगा और इनको मिलाऊंगा। तो पहले मैं इसको मिला दे रहा हूँ। लंब डालना है इस पे, यानी नब्बे अंश का कोण बनाना है बच्चों। देखते हैं नब्बे अंश का कोण कैसे बनता है इस पे। <clears throat> लंब डालने का तो मतलब यही होता है। चलिए देखते हैं स्केल से लंब कैसे डालेंगे हम। स्केल से डाला जाए नहीं, उससे डालते हैं हम लोग, चांदे से डालते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये देखो चांदा मिल गया हमें। अब चांदे को थोड़ा घुमा लेता हूँ मैं और इस पर नब्बे अंश का कोण देखो बनाने का प्रयास करता हूँ। ये देखो नब्बे अंश का कोण दिख रहा है आपको, और इसको घुमा लीजिए थोड़ा सा आगे पीछे और ये नब्बे पे बिल्कुल सही सेट कर दीजिए। हो गया नब्बे पे सेट। अब इसको थोड़ा सा इधर ले लीजिए जिससे हम इस पर खींच सके लाइन। ये हो गया है। अब ये लाइन हम खींचना चाह रहे हैं, देखो ये कुछ गड़बड़ हो रही लाइन है, फिर से खींचता हूँ मैं लाइन। देखो इससे लाइन नहीं खींची जा रही बच्चों, मैं इसको हटा रहा हूँ फिलहाल। इस चांदे से लाइन नहीं खींची जा रही है तो मैं लाइन जो है आपको इससे खींच के दिखा रहा हूँ। तो ये आपकी लाइन बिल्कुल बराबर दिखाई दे रही है और इस पर ये आपकी लाइन आ चुकी है। ये नब्बे अंश का कोण बना हुआ है, देखो। इसको मैं हटा रहा हूँ। और हटाने के बाद जो है इसको देखना है क्या बराबर दूरी में बांटता है या नहीं। तो ये स्केल निकाल लिया तो देखो बच्चों यहाँ पे चार सेंटीमीटर की दूरी आ रही है, चार और चार आठ दिखाई दे रहा होगा आपको। तो ये आपको देखना है, बिल्कुल बिल्कुल सही सी आ रही है दूरी ये। ये भी चार है और ये भी चार है, चार और चार आठ हो गई। यानी ये दूरियाँ हमारी बिल्कुल बराबर बराबर होती हैं, ध्यान रखना। ये मैं स्केल हटा रहा हूँ, अब आपके सामने ये जो नाम लिखा है, ये ए है और ये बी है और ये केंद्र ओ है। ओ से मैंने इस पर लंब डाला था, ओ एम, ध्यान रखना। ओ एम जो है वो लंब है किस पे? ए बी पे, तो ऐसा लिखना पड़ता है हमें। अब इसमें ये कोण मैंने नब्बे अंश का बना दिया था, आपके सामने ही बनाया नब्बे अंश का कोण मैंने। तो ध्यान रखना इसमें क्या हुआ, इसमें ए बी जो है थी कितनी थी, वो आठ सेंटीमीटर थी। ए बी का मान जो है कितना आया था, आठ सेंटीमीटर हमने जानबूझ के लिया था। अब इसके बाद ए एम निकाला तो कितना आया, ये भी चार का आ गया, ये भी चार का आ गया, चार सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर दोनों आ गए। और ए बी कितना था, आठ सेंटीमीटर था। इसका मतलब क्या हुआ कि ए एम भी चार सेंटीमीटर आया और बी एम का मान भी चार सेंटीमीटर आया। इसका मतलब ये जो बिंदु है एम बिंदु, ए बी को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी ए एम और बी एम दोनों बराबर होते हैं। कब बराबर होते हैं? जब केंद्र से इस जीवा पे लंब डाला जाए। इस चीज का नाम जीवा होता है, ध्यान रखना बच्चों, ये भी जीवा होता है। और इस वृत्त में सबसे बड़ी जीवा जो होती है वो व्यास होती है, जो केंद्र से होकर जाती है, यहाँ से होकर जाएगी वो। ये छठा गुण है हमारा। इसके अंदर जरा देखिए, वृत्त की किसी जीवा के मध्य बिंदु को केंद्र से मिलाने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है। ये हालांकि मैंने आपको दिखाई दिया है, नब्बे डिग्री का कोण मैंने बनाया ही था। मध्य बिंदु से अगर मिलाएंगे केंद्र को तब भी वो नब्बे डिग्री का कोण ही बनाएगी। तो यहाँ ध्यान रखना, ये मध्य बिंदु है, यानी ए एम और बी एम दोनों बराबर दे दिए हैं। और बराबर देने के बाद क्या बता रहे हैं कि ये जो ओ एम है ये लंब है किस पे, ए बी पर। इसका मतलब कोण जो है ओ ए ओ एम ए और ये वाला कोण ओ एम बी, इन दोनों का मान नब्बे अंश है। क्या वास्तव में ऐसा हो? तो फिर सबसे पहले वही स्केल लेना है। स्केल पे हमें क्या लेना है, प्रकार लेना है और प्रकार से फिर जो है नापना है कितनी दूरी लेनी है। तो दूरी जो है बच्चों यहाँ से देखते हैं, मैं यहाँ पर कितना लेना चाह रहा हूँ दूरी, ये आप लोगों को डिपेंड करता है। मैं पाँच ही ले लूँ फिर से दूरी, चलो दूरी थोड़ी सी कम ज़्यादा कर दी जाती है, ज़्यादा कर देते हैं, साढ़े पाँच ले लेते हैं दूरी। अब साढ़े पाँच की दूरी ले ली है। अब इसको मैंने बंद कर दिया है, स्केल को हटा देना है और इस प्रकार को ठीक बीचों बीच रखना, जिससे आप लोग इसका वृत्त बना सकें आसानी से। और ये मैंने वृत्त बना दिया, देखो।
आराम से ये वृत्त बन जाता है। वृत्त बनने के बाद क्या होगा, इस प्रकार को हटा देना। ये हट गया, अब स्केल लेना है। अब स्केल से जो है यहाँ पर क्या करना है, एक जीवा बनानी है आपको। जीवा मैंने पहले भी बताई थी, मैं तो आठ ही सेंटीमीटर की बनाऊँगा, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तुम भी आठ सेंटीमीटर की बना लेना नाप करके, तो उससे क्या होता है, थोड़ी गलती होने के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि नपी नपाई बनाई जा रही है जीवा। ये देखो आठ सेंटीमीटर हो गई है जीवा, आप भी ध्यान से देखिएगा। ये आठ सेंटीमीटर की मैं जीवा बना रहा हूँ और यहाँ पे लाइन खींच दूँगा इसको, देखो ध्यान से, ये जीवा आठ सेंटीमीटर की मेरी बन गई। ठीक है, अब केंद्र से इस पे मैं लंब डालने का प्रयास करूँगा। केंद्र से इस पे लंब डालूँगा, यानी नब्बे अंश का कोण बनाऊँगा। चलो देखते हैं नब्बे अंश का कोण बनता कैसे है। अब मैं इसको स्केल को हटा रहा हूँ और इस चांदे को ला रहा हूँ। देखो यहाँ पर नब्बे अंश का कोण तो वैसे ही दिख रहा बनता हुआ, तो मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो ये जो है मैंने ये नब्बे अंश का कोण ले लिया है, इस पर ये लाइन दिखाई दे रही है और यहाँ पर एक बिंदु लगा देता हूँ मैं। देखो यहाँ पे ये निशान लगा दिया है। अब इसको मैं चांदे को हटा दे रहा हूँ और वहीं से एक लाइन खींच दे रहा हूँ। देखो स्केल से लाइन खींचना आप लोग, मैं तो सीधी लाइन भी खींच दूँगा तब भी मेरी खिंच जाएगी। अब इसको नापना है, पहले नाम दे लेता हूँ, नाम देने के बाद पता चलेगा क्या हुआ। ये तो मैंने ए लिखा है और ये बी लिखा है। अब कि मैंने ये कोण कितने अंश का बनाया है, नब्बे अंश का बनाया है। मध्य बिंदु पर बनाना था तो ये वैसे मध्य बिंदु पे ले लीजिए, नाप करके देखिए चार पे ही बना हुआ है, चार पे नब्बे अंश का कोण बन गया है। ठीक है अपना। अब क्या करा है, इसमें जो परमे है वो वाली बात याद रखनी है कि इसका मध्य बिंदु पे हमने नब्बे अंश का कोण बनाया है। तो ध्यान रखना, अगर हम केंद्र से, इसके केंद्र ओ से जीवा के मध्य बिंदु को मिलाते हैं तो वो जीवा पर लंब होता है। ये जीवा का मध्य बिंदु था, कौन सा, एम, क्योंकि चार सेंटीमीटर इधर से था और चार ही सेंटीमीटर इधर से था, तो ये एम बिंदु क्या था, ए बी के मध्य में था। तो ये कोण कितने अंश का बनेगा, हमेशा नब्बे अंश का बनेगा। तो ध्यान रखना यहाँ पर कोण जो है कौन सा है, ओ एम बी, ये भी नब्बे अंश का कहलाएगा। और दूसरा कोण भी आपको पता ही है कौन सा है, ये है ओ एम ए, ये भी मान आपका नब्बे अंश का ही होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि मध्य बिंदु से केंद्र को मिलाने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है, यानी ये पर में थी इसमें ओ एम जो लंब हो गई किस पे, ए बी पर। तो ये सारी चीजें हमारी काम आएँगी किसमें, आंकिक। ये प्रश्नावली पांच दशमलव एक है जो कि आपके बुक में दी हुई है। अब इसमें कह रहे हैं संलग्न चित्र से संबंधित निम्न प्रश्नों के उत्तर ढूंढिए। सबसे पहले ए बी सी लघु चाप है या दीर्घ चाप है, देखिए जरा ए बी सी कहाँ है, ये ए है और ये बी है और ये सी है। अब ध्यान से देखिए ये थोड़ा बड़ा चाप दिखाई दे रहा है, तो ये कौन सा हुआ, दीर्घ चाप है। तो दीर्घ पे आप टिक कर देंगे और यहां लिखेंगे दीर्घ।
चलिए इसके बाद बी सी डी देखिए, बी से लेके सी डी तक, ये है बी सी और डी। ये क्या है आपका, देखो ध्यान से, ये लघु दिखाई देगा आपको, तो ये लघु चाप है। अब इसके बाद लघु चाप ए बी द्वारा अंतरित कोणों का मान बताइए। ए बी देखो कहाँ है, ये रहा ए और बी, इसके लघु है तो ये कोण आपका एक तो ये कोण बनेगा और ए बी पे ही एक कोण ये बनेगा। तो कोण का नाम लिखना है, कौन कौन सा कोण है, कोण पहला कोण है ए सी बी, तो ए सी बी, तो यहाँ पर कोण का नाम लिखना है, कोण क्या लिखेंगे, कोण ए सी बी, इसका आंसर हो गया एक, और एक दूसरा बनेगा कोण और ये बनेगा ए डी बी, तो यहाँ पे कोण ए डी बी लिखना है। ये है ए सी बी किस चाप पे बना है, देखो ए सी बी किस चाप पे बना हुआ है, बी सी पे बना हुआ है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बी सी चाप पर, ये चाप ऐसे बना देते हैं इसके ऊपर। अब कोण सी बी ए है, देखो कोण कहाँ है, सी बी ए, ये वाला, ये देखो कोण कहाँ है, कोण सी बी ए का है, सी बी और ए है, पूछ रहे हैं। और सी ए डी किस चाप द्वारा बने हैं, पहले यहाँ देखो सी बी ए किस चाप पे बना है, सी बी ए, ये चाप है ए डी सी पे, तो यहाँ लिखेंगे ए डी सी, इसके ऊपर चाप बना देंगे। अब ये कोण C B D, C B D देखिए सी है, बी है और डी है, तो ये चाप है सी डी, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसके लिए सी डी चाप लिखना है, इसके लिए क्या लिखेंगे, सी डी और ये चाप बना देंगे। और सी ए डी देखो सी और ए है और डी है, तो कोण किस पे बना है ये, ये भी सी डी चाप पे ही बना है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, सी डी चाप, यानी दोनों एक ही चाप पे बने हैं। चापों द्वारा बिंदु डी पर बने कोणों के नाम लिखिए। डी पर देखिए क्या क्या बन रहे हैं, डी पे ये बन रहे हैं चापों द्वारा बिंदु डी पर बने कोण, यानी डी पे कौन कौन से कोण बन रहे हैं, एक तो बन रहा है सी डी बी, कोण है सी डी बी, दूसरा कोण कौन सा बन रहा है देखो, एक तो सी डी बी हो गया, दूसरा जो है बी डी ए हो जाएगा, कोण यहाँ पे लिखेंगे बी डी ए। तो ये आपके आंसर है, सारे आप लोग अपनी कॉपी में आंसर लिख लेंगे। मैं चलता हूँ अगली प्रश्नावली की तरफ। प्रश्नावली है पाँच दशमलव दो। अब यहाँ चित्र दिए हुए हैं, कुछ अंग्रेजी के अक्षर दिए हुए हैं, बिना नापे इनको बताना है कि ये कोण कितने अंश के होंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले पहले वाला मैंने अभी बताया था कि एक ही चाप से जो अंदर वृत्तखंड बनते हैं उनके अंदर जब भी जितने भी कोण बनेंगे सब कोण बराबर होते हैं, अभी नाप के भी दिखाया था। तो कोण ए का मान कितना होगा, 45 अंश ही होगा। ऐसे यहाँ पे देखिए इसमें भी ये एक चाप हो गया, इस चाप से दूसरी ओर बने हुए कोण है सारे, तो ये सारे कोण 33 ही 33 अंश के होंगे, सब कोण 33 अंश के होंगे। तो ये वाला कोण भी 33 अंश हो जाएगा और ये वाला कोण भी तैंतीस अंश होगा। पी में भी देखिए, ये भी इस चाप द्वारा जो है दूसरी ओर बना हुआ कोण है ये तो दोनों कोण ये भी बराबर होंगे तो ये दोनों कोण कितने के हो जाएँगे? चालीस अंश के हो जाएँगे। इसमें जरा देखिए कोण एम का मान, कोण एम ये दिया हुआ है तो इधर वाले चाप से बना है ये तो इसी चाप से ये कोण बहत्तर अंश का बना है तो ये बहत्तर अंश का कोण यहाँ पर हो जाएगा। अब ये देखिए कोण एन ये वाला है तो इसके ये चाप इस वाले पे बना हुआ तो इस पे इधर को बना हुआ है तो ये वाला कोण सत्तावन होगा तो ये वाला कोण भी सत्तावन डिग्री लिखा जाएगा। कोण यू को देख लीजिए, कोण यू कहाँ है, ये यू बना हुआ है, इसमें एक ही और बन रहा है तो ये तिरानवे के बराबर हो जाएगा, तो यू का मान कितना हो गया, 93 डिग्री। ऐसी वी का मान देखिए, वी इधर बना है, वी एक और बना हुआ है, ये ये दोनों कोण बराबर होते हैं तो ये कोण जो हो जाएगा सत्तासी डिग्री का होगा। केवल आप लोगों को लिखने भर हैं ये, और ये आंसर हो जाएँगे। चित्र आप लोगों को बनाना पड़ेगा, बिना चित्र बनाए रेखा गणित किसी काम की नहीं दिखाई देती, श्रृंगार ही खत्म हो जाता है बिना चित्रों के। तो चलिए हम आगे चलते हैं कुछ और एक्सरसाइज की तरफ। एक्सरसाइज है हमारी पाँच दशमलव तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। कैसे पूर्ति करते हैं? लघु वृत्तखंड का कोण जो होता है वो कैसा बना होता है? ये दीर्घ होता है, यानी अधिक कोण कहते हैं इसको, दीर्घ नहीं, हाँ वही है, अधिक कोण बनता है। लघु वृत्तखंड का कोण जो होता है अधिक कोण होता है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? अधिक कोण। तो इस जगह पे लिखेंगे आप अधिक, अधिक कोण का मतलब नब्बे अंश से अधिक होता है। दीर्घवृत्तखंड में कोण कौन सा बनता है ये? तो दीर्घवृत्तखंड में जब भी कोण बनेगा वो न्यून कोण ही बनता है, ध्यान रखना, ये नब्बे अंश से कम होता है तो न्यून कोण ही लिखेंगे यहाँ पर, तो न्यून कोण पर आप टिक कर देंगे। एक ही वृत्तखंड में लघु वृत्तखंड एवं दीर्घ वृत्तखंड में बने कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश होता है। ये मैंने आपको सिद्ध करके अभी दिखाया था पीछे। अब आते हैं हम लोग जरा प्रश्नों की तरफ, पाँच दशमलव तीन एक्सरसाइज के। ये है उदाहरण नंबर अब एक चलते हैं, ये थोड़ा अगली एक्सरसाइज की तरफ बढ़ना चालू करेंगे। नीचे दिए गए आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है, यदि सी का मान पचपन डिग्री है, यानी ये कोण जो है पचपन डिग्री का दिया हुआ है, तो कोण बी ए सी का मान बताइए। कोण बी ए सी का मान ये बताना है, ये वाला कोण बताना है हमें कितने अंश का, मान लेते हैं ये कोण एक्स डिग्री का है। तो चलते हैं, इसमें एक खास बात होती है, ये एक अर्धवृत्त बन गया, तो अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, ये ध्यान रखना हमेशा। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। समकोण जानते हैं आप लोग, समकोण का मतलब नब्बे अंश होता है। इसका मतलब हो गया कोण बी का मान कितना हो गया, नब्बे अंश हो गया। अब क्या होगा, त्रिभुज एबीसी में एक कोण का मान तो इन्होंने दिया हुआ है, कोण सी का मान दिया है पचपन अंश। तो कोण ए बी सी में कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी का मान कितना होता है? 180 अंश। कोण ए का मान हमें निकालना है, एक्स है। कोण बी का मान दिया हुआ है, नब्बे अंश आया था अभी, और कोण सी का मान है पचपन अंश, बराबर ये कितना हो जाएगा? 180 अंश। तो ये x plus इसको जोड़ दीजिए, पाँच का पाँच हो जाएगा और नौ और पाँच चौदह हो जाएगा, तो एक सौ पैंतालीस अंश हो जाएगा, बराबर एक सौ अस्सी अंश। तो x बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश माइनस एक सौ पैंतालीस। अब एक सौ अस्सी में से पैंतालीस घटा के देखिए, एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतालीस घटा के देखते हैं, जीरो पाँच यानी दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ बचा सात, सात में से चार गया तीन, बस यही बचेगा। यानी x का मान कितना आ गया? पैंतीस अंश आ गया। यही आपका आंसर है। चित्र आपको कॉपी में जरूर बनाने हैं, जरूर से जरूर, बिल्कुल भी चित्रों को नहीं रोकेंगे, इसलिए आपको ध्यान रखना है, चित्र तो बनाना ही पड़ेगा। अब हम चलते हैं थोड़ा अगले की तरफ। ये है उदाहरण नंबर दो। इसमें कुछ कोण के मान दिए हुए हैं, कोण ए ई बी का मान दिया हुआ है, तो हम भी लिख लेते हैं यहाँ पर कोण ए ई बी का मान कितना है, 115 डिग्री दिया हुआ है। और इसके बाद और किसका मान बताना है, कोण ए सी बी तथा इनके मान बताने हैं। ए सी बी देखो कहाँ है, ये रहा कोण एक्स, इसको एक्स मान लीजिए, ए डी बी इस कोण को वाई मान लीजिए। तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं। चलो देखते हैं कैसे होगा। अब मैंने अभी पीछे बताया था वृत्त में एक चतुर्भुज बनता है तो सम्मुख कोणों का योगफल 180 अंश होता है। तो यहाँ लिखना, वृत्त के अंदर बने चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल कितना होता है, 180 अंश होता है। चलिए देखते हैं अब क्या हो जाएगा। कोण कौन कौन से, ये सी और ई आमने सामने हैं, तो कोण ई प्लस कोण सी का मान कितना हो गया, 180 अंश। मैंने करके दिखाया था अभी, कोण ई का मान दिया हुआ 115 अंश, कोण सी का मान हमें x निकालना है, ये 180 अंश हो गया। तो x बराबर हो जाएगा 180 अंश माइनस 115। घटा के देखिए कितना बचा ये x, पाँच में अस्सी में मतलब जीरो में से पाँच, दस में से पाँच गया पाँच बचा, यहाँ सात आ गया, सात में से एक गया तो ये छः बच जाएगा, तो ये पैंसठ अंश आ जाएगा, एक ये आंसर आ गया है। ऐसी x और y के मान बराबर होते हैं क्योंकि एक ही वृत्तखंड में बन रहे हैं कोण, तो यहाँ पर लिख देना एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं।
चलिए तो कोण वाई जो है वो कोण एक्स के बराबर हो गया, यानी।